हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मीतूस किचन, तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए ये छूले की सबजी बनाने का बिल्कुल नया तरीका, जी हाँ ये तरीका ना आपने पहले कभी सुना होगा ना देखा होगा, आज की सबजी को बनाने के लिए ना ही हम यहाँ प्याज, ना लेसन ना फिर टमाटर या फिर कुछ भी ऐसा योस नहीं करेंगे, सिंपल मसालों से बिल्कुल चटाकिदार, बहुत टेस्टी, बिल्कुल धाबे स्टाइल सबजी बना देंगे और ये देखिए, ये सबजी इस तरीके से बनकर तयार होगी, तो अगर आप ये वीडियो प अगर आप भी सीखना चाते हैं बिना अदरग, बिना प्याज, बिना लहसन के बिल्कुल होटल जैसी धाबे जैसी टेस्टी सबजी बिनाना तो जरूर देखिएगा, लेकिन इसका टेस्ट धाबे जैसा है, मगर बनाई हमने अलग तरीके से हैं, तो पूरी वीडियो जरू ट्राइ कीजेगा, तो चलिए फटा-फट शुरू करते हैं आज की आसान सी वीडियो, तो यहां पर आज मैं दही का यूज करूँगी, और यहां पर एक चमच धनिया पाउडर और यहां पर आधा चमच तीख्या वाला लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, मैंने फिर इसम जो घर के बेसिक मसालें बस वही ले रही हों है, तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर आपको यहां डालना होगा, अगर आमचूर पाउडर नहीं है, तो चाट मसाला भी आप डाल सकते हो, थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है मैंने, और बाद में हमने यहां पर डाला है गर पाउडर और ओनियन पाउडर पड़ा रहता है तो यहां पर यह एवरेश्ट का मसाला आप यूज कर सकते हो अगर आप पिल्कुल सावन स्पेशल इस रेसेपी को भी बनाना चाहते हो तो बस अच्छे से मैंने इसे डाल दिया अधा चमज भरके और फिर इसके बाद हम इसे म ब्लके फिए लेना आपको पाणी डालना है धोडा सा सोधा रालना है और यहां पर मैंने जो हम चाय पत्ति का पानी सब्सक्तार हो उसका यूज का संच ल कालता है depression भरके हाँ तो यहां पर गढ़ाई इस सरसो का तेल गरम किया स्थाइश एवकर बड़ी और ईलाई और हो दोटी इलाइची और काली मिर्ची तो और लॉंग यह सब चीजे मैंने यहां ली है और हरी मिर्च को भी बीच से काट कर लिया है तो यह सब चीजे आप देखिए जरू डालिएगा बहुत बढ़िया एकदब नैचुरल फ्लेवर आएगा आपके छोलो में बहुत टेस्टी लगेगा तो तेल के अंदर थोड़ा सा जीरा डाल दिया है मैंने और उसके बाद यहां पर हमने सारे खड़े मसाले डाल दिये और इन्हें अच्छे से रोष्ट करेंगे अब इसके बाद हम यहां पर थोड़ा सा जो हरी मिर्ची हमने लिए वो डाल देंगे तो हरी मिर्च यह को मैंने पहले से काट के लिया है तो पूरा एक चमज भरकर मैंने डाल दिया है और इसे भी आपको तेल में भून लेना है जी हां इससे भी फ्लेवर एकदम बदल जाता है धनिये का तो वो भी आप जरूर कीजिएगा और फिर उसके बाद जो हमने धही का मसाला प्रिपे हो जाएगा वह अच्छा नहीं लगेगा तो बिल्कुल लो फ्लेम पे आपको यह धहीस में डाल देना है और अच्छे से से मेला लेना है और देखे कितना बढ़िया कलर आया ना बहुत बढ़िया मसाला बनकर तयार होता है अब आप बोलेंगे इतने सारे छूलों में कैसे गाड़ा पनाएगा तो उस गाड़े पन को लाने के लिए यहां पर हम एक नई ट्रिक आपको बता देंगे अभी और यहां पर इस बाउल को धोके मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है मसाले को अच्छे से आपको भूल लेना है मसाला बिल्कुल भूनकर रेडी हो गया ह अब हम इसके अंदर जो हमने छोले मैश किये थे वो डालेंगे जी हां दोस्तों यह जो छोले हमने मैश करके अलग रखे थे ना बस इसी टाइम के लिए रखे थे अब इसी को आपको इसमें मिला देना है और अच्छे से पका लेना है हां इसे पकाना बिल्कुल मत अब इसे पका लिए और पिर आप देखेंगे कि आपकी गारी गरी वी सी बन कर रेडी हो गई है तो जैसे आप प्यार मातर से भेवी बनाते है जो फूले बन कर तैयार हो गई है तो बहुत हैसं अब आको प्यार चाहिए लेकिन फिर भी आपकी रेस्टॉरन्ट स्टाइल रेडी होगी और बहुत ही टेस्टी छोले बनकर तयार होंगे तो बस फटा-फट से यहां पर मैंने इसको ऐसे मसाले के साथ भून लिया अब इसके बाद आपको यहां छोले डालने हैं और इसी स्टेज पे आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी एड़ कर लेना ह तो 10-15 अपने टापी से लो फ्लेम पर अच्छे से पका लिजे और आपके बहुत ही टेस्टी बिल्कुल मार्केट स्टाइल यानि आप रेस्टोरेंट पर जैसे छोले खाते हैं बिल्कुल वैसे छोले बनकर तयार हो जाएंगे देर कप पानी डालके मैंने इसे पकने के ल इसलिए नहीं कि आप बहुत से लोगों को एसी डिटी होती है इसके वज़े से और कई लोगों को टेस्ट भी पसंद नहीं आता तो अगर आपको काला वाला पानी पसंद है तो आप साथ में चने उबाल सकते हो उस तरीके से लेकिन यहां पर हम इसी तरीके से बना रहे हैं तो बस जट-पथ हमारे छोले बिल्कुल तयार हो गए हैं इसे सर्फ कर लेते हैं और बहुत ही बढ़िया बिल्कुल रेस्टरेंट स्टाइल छोला तयार है इसे आप नान के साथ इसे आप भटूरों के साथ सर्फ कीजिए बहुत इंजोई कीजिए और आप बिना टमाटर कि आप इस तरीके से बिल्कुल रेस्टोरेंट की ग्रेवी वाली बहुत टेस्टी सबची बना सकते हैं इस तरीके से तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी हैलफुल लगी हो और अगर थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजेगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे फोलो करना बिल्कुल मत भूलि चलिए मिलते हैं आपसे अगली इसी तरीके की आसान और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई